तो मध्य प्रदेश में होने वाले नगरीय nikay chunav के रण में बीजेपी दमखम से उतर चुकी है। देवास में बीजेपी युवा मोर्चा के जिला अध्यक्ष ने nikay chunav में जीत का दावा किया। युवा मोर्चा जिला अध्यक्ष Ram Soni ने कहा कि उनकी पूरी टीम ग्रामीण इलाकों से लेकर शहरी इलाकों तक सक्रियता से काम करेगी। Bansal News से बातचीत में उन्होंने कांग्रेस को चुनौती मानने से इनकार कर दिया। बीजेपी युवा मोर्चा जिला अध्यक्ष से बात की संवाददाता अमिताभ शुक्ला ने।
पंचायत से लेकर नगरीय nikay chunav को लेकर सरगर्मियां काफी तेज है और युवाओं की अहम भूमिका इन चुनाव में नजर आ रही है। अगर चाहे पंचायत की बात हो या नगर नगर निगम चुनाव की बात हो, युवाओं की भागीदारी काफी ज्यादा बढ़ चढ़कर नजर आ रही है। युवा उम्मीदवारों को टिकट देने की बात भी सामने आ रही है। भारतीय जनता पार्टी हो या कांग्रेस, दोनों ही युवाओं पर फोकस कर रहे हैं। इस समय हमारे साथ मौजूद है भारतीय जनता युवा मोर्चा के जिला अध्यक्ष Ram Soni जी। उनसे जानेंगे बीजेपी युवा मोर्चा इन चुनावों को लेकर देवास जिले में क्या भूमिका अपनी अदा करने जा रहा है।
पंचायत एवं नगरीय nikay chunav के आगाज के बाद भारतीय जनता युवा मोर्चा जिला देवास द्वारा एक मैप तैयार किया गया है। उसके अंदर युवा मोर्चा का कार्यकर्ता हर पंचायत में हर बूथ तक, नगरीय स्तर पर वार्ड तक, जनपद स्तर पर जनपद के वार्ड एवं नगर निगम में नगर निगम के वार्डों तक भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में वातावरण बनाने का काम एवं भारतीय जनता पार्टी की केंद्र एवं राष्ट्र की जो योजनाएँ हैं उन महती योजनाओं के बारे में जनता तक जाने का काम और भारतीय जनता पार्टी को विजयश्री दिलाने के लिए मतदाताओं से अपील करने का काम युवा मोर्चे का कार्यकर्ता करे।
टिकटों की अगर बात की जाए तो युवा उम्मीदवार भी इस बार उतरेंगे और आप भी युवा हैं और नगर परिषदें भी कई ऐसी हैं जो आप उन क्षेत्रों से भी आते हैं, वहां पर जीत को लेके क्या स्ट्रेटेजी तय होगी?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी एक बहुत बड़ा विशाल परिवार है। उस परिवार के अंदर एक संगठन है और संगठन द्वारा जो तय किया जाएगा उसी गाइडलाइन के ऊपर भारतीय जनता युवा मोर्चा का कार्यकर्ता काम करते हुए जो भी प्रत्याशी भारतीय जनता पार्टी का होगा उसे विजयश्री दिलाने के लिए तन मन धन से अपना पूरा योगदान देगा।
कितनी बड़ी चुनौती कांग्रेस को मानते हैं आप इन पूरे चुनाव में?
देखिए, कांग्रेस सिर्फ बात करने का काम करती है। रही बात 2018 के चुनाव की, तो जनता का जनादेश भारतीय जनता पार्टी के साथ था और आज भी जनता भारतीय जनता पार्टी के साथ है।
देवास से अमिताभ शुक्ला, Bansal News.